Hello friends, this is Gautam Pandey coming up with the next round of News Simplified. In this video we will discuss about windfall taxes और साथ ही साथ ये भी समझेंगे why do government impose it. तो first of all let's see why is it in news. आखिर ये windfall taxes news में क्यों है, पहले जरा इसको समझते हैं। देखिए, Recently the Union Government hiked the windfall profit tax levied on domestically produced crude oil as well as on the export of diesel and aviation turbine fuel that is called ATF. Means हाल ही में सेंट्रल गवर्नमेंट ने घरेलू स्तर पर प्रोड्यूस किए जाने वाले कच्चे तेल के साथ साथ diesel and aviation turbine fuel के एक्सपोर्ट पर लगाए गए windfall tax में वृद्धि कर दी है। और इस ऑर्डर के आने के कुछ दिन पहले हमने देखा था कि Central Board of Indirect Taxes and Custom के जो चेयरमैन हैं, इनका नाम है विवेक जौहरी जी, उन्होंने एक ऑफिशियल स्टेटमेंट में कहा था कि क्रूड ऑयल के प्राइस फिर से बढ़ रहे हैं, जिसके कारण windfall tax को कंटिन्यू रखा जाएगा। एंड अब गवर्नमेंट ने क्या किया है, इसे हाइक कर दिया है। मीन्स एक बार फिर से बहुत ज़्यादा ही न्यूज़ में बना हुआ है। So as a aspirant we should know about windfall tax. हमें पता होना चाहिए कि ये windfall tax होता क्या है। तो इस video में हम इसी windfall tax को discuss करेंगे, समझेंगे windfall tax होता क्या है, इससे रिलेटेड क्या क्या इशूज हैं उन्हें भी discuss करेंगे एंड समझेंगे why do government impose it, government इस टैक्स को क्यों लगाती है उसे भी discuss करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं। First of all let's discuss about windfall tax. ये windfall tax होता क्या है पहले जरा इसको समझते हैं। देखिए, अगर windfall tax को समझना है तो उससे पहले जरा इस windfall वर्ड को पहले समझ लेते हैं, तो समझना हमारे लिए और भी आसान हो जाएगा। देखिए, windfall के अगर लिटरल मीनिंग की बात करते हैं तो इसका लिटरल मीनिंग क्या होता है, अप्रत्याशित या फिर जो छप्पड़ फाड़ के कुछ इनकम हो जाए तो उसे क्या कहेंगे हम, windfall कहेंगे। Means a large amount of money that is won और received unexpectedly that is called windfall. Means ऐसा जस्ट फॉर इमेज आप ऐसा समझिए कि आपकी 10 करोड़ की लॉटरी लग गई है। ऐसी सिचुएशन में क्या हुआ, आपके साथ windfall हुआ है एक लार्ज ऑफ अमाउंट का, मीन्स एक ही झटके में आप बहुत बड़े आदमी बन गए, बहुत पैसे आपके पास हो गए। तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, इस 10 करोड़ रुपीज़ पर गवर्नमेंट को आपको टैक्स देना होगा। तभी तो गवर्नमेंट को आपको टैक्स देना ही पड़ेगा, मीन्स आपने कहीं से अर्न किया है तो ऑब्वियसली आपको टैक्स देना होगा। ये तो मान लीजिए कि इंडिविजुअल कंडीशन है, मान लीजिए कि किसी कंपनी के साथ ऐसा ही कंडीशन हो, मान लीजिए उन्हें 100 करोड़ रुपीज़ का प्रॉफिट हो जाए और ये क्या होगा, उनके लिए भी windfall ही होगा। मीन्स ऐसी कंडीशन में क्या होगा, फिर से इन्हें भी गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ेगा। तो आप इसे समझिए कि ये जो 100 करोड़ का प्रॉफिट हो गया है वो उनके लिए windfall हुआ है। तो ऐसी सिचुएशन में इस 100 करोड़ रुपीज़ पर गवर्नमेंट जो टैक्स इंपोज कर देती है उसे कहा जाता है windfall tax. मीन्स अचानक से आपने बहुत ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर लिया और उस पर आपको गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़ा, that is called windfall tax. ये तो हमने समझ लिया लेमन टर्म में। अगर हम फॉर्मल टर्म में समझते हैं कि windfall tax क्या होता है, so a windfall tax refer to the tax levied against the certain industry by the government when economic condition permit those industry to experience significantly above average profit.
मीन्स आप ऐसे समझिए कि windfall tax गवर्नमेंट द्वारा उन विशेष इंडस्ट्री पर इम्पोज किया जाता है जिन्हें किसी सर्टेन डोमेस्टिक या फिर इंटरनेशनली कंडीशन के कारण एवरेज से अधिक प्रॉफिट हो जाता है। जनरली टैक्स क्या होता है, कमोडिटी बेस्ड जितने भी बिजनेसेज होते हैं उस पर इम्पोज किया जाता है, जस्ट लाइक फॉर जो पेट्रोलियम इंडस्ट्री होती है उस पर इसे इम्पोज किया जाता है। इसे आप एग्जाम्पल से समझिए, जैसा ऑलरेडी हम एग्जाम्पल से डिस्कस कर रहे थे तो एग्जाम्पल से ऐसे समझते हैं। मान लीजिए कि इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइस हो गई हंड्रेड रुपीज़, रसिया एंड यूक्रेन का वॉर स्टार्ट हो गया, उसके कारण क्या हमने देखा कि इंटरनेशनल मार्केट में क्रूड ऑयल की प्राइस बढ़ गई। ऐसी कंडीशन में मान लीजिए कोई डोमेस्टिक कंपनी है जिसके जो क्रूड ऑयल का जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो सिर्फ ट्वेंटी रुपीज़ ही है, तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, जब ये कंपनी इस क्रूड ऑयल को बेचेगी इंटरनेशनल मार्केट में तो कितने में बेचेगी, हंड्रेड रुपीज़ में। मीन्स उन्हें कितना प्रॉफिट हो रहा है, एट्टी रुपीज़ का। मीन्स उनके साथ क्या हो रहा है, windfall हो रहा है, एक लार्ज अमाउंट ऑफ मनी जो हो रही है प्रॉफिट के तौर पर उन्हें अर्न करने को मिल रहा है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसी एटी रुपीज़ पर windfall tax impose कर देती है। मीन्स जो आपने अनएक्सपेक्टेडली अर्न किया है उस पर आपको टैक्स देना होगा, that is called windfall tax. तो होप आप इजीली समझ में आया होगा windfall tax क्या होता है। अब जरा डिस्कस करते हैं कि गवर्नमेंट इस टैक्स को इम्पोज क्यों करती है, आखिर गवर्नमेंट क्यों कर रही है। ऐसा तो होना नहीं चाहिए कि कंपनी मान लीजिए प्रॉफिट अर्न कर रही हैं, उनके साथ अनएक्सपेक्टेडली हो रहा है, तो आप गवर्नमेंट का क्या लेना देना है, इसे भी समझते हैं जरा। देखिए अगर इंडियन कंटेक्स्ट में बात करते हैं, according to B K Chaturvedi committee, taxing of these windfall gain has been seen as a prerogative of governments in the part of meet fiscal need and in the part to pursue redistributive justice. Means इसे आप ऐसे समझिए कि इस windfall tax को इम्पोज करने के पीछे जो कारण है, ये गवर्नमेंट इस टैक्स को थ्रू अपनी जो वित्तीय ज़रूरतें होती हैं उसे पूरा करती है और उसके जो पुनर्वितरण न्याय को बनाए रखने के लिए ऐसा किया जाता है, ऐसा गवर्नमेंट अपना मानती है। और बीके चतुर्वेदी कमेटी ने जो 2008 में आई थी उन्होंने भी ऐसा ही कहा था कि गवर्नमेंट अपनी जो वित्तीय ज़रूरत होती है, जो फिजिकल नीड होती है, उसे कंप्लीट करने के लिए इस तरह के टैक्सेस को इम्पोज कर देती है। नहीं तो क्या होगा, मान लीजिए कि जो कमोडिटी बेस्ड जितने भी जो बिजनेसेज वगैरह हैं वहाँ पर उन्हें लार्ज स्केल पे प्रॉफिट तो हो रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अदर हैंड मान लीजिए उन्हें बहुत लार्ज स्केल पे लॉस हो जाए तो ऐसी सिचुएशन में क्या होगा, गवर्नमेंट ही आएगी फिर उन्हें सपोर्ट करने के लिए। मीन्स गवर्नमेंट का एंगल क्या है कि जब आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है तब भी आप हमें टैक्स दीजिए, और जब आपको बहुत ज़्यादा लॉस हो रहा है तो ऑब्वियसली गवर्नमेंट आपके सपोर्ट में खड़ी होगी। That's why जो गवर्नमेंट होती है इसे इम्पोज कर देती है, ऐसा बहुत सारे इकोनॉमिस्ट का मानना है और बीके चतुर्वेदी कमेटी भी इसी बात को रेफर करती है। तो आगे बढ़ते हैं, जरा समझते हैं इससे रिलेटेड इशूज क्या है। कि हम बात तो कर रहे हैं गवर्नमेंट इंपोज कर देती है, बट इससे रिलेटेड इशूज क्या क्या है उसको जरा एक एक करके पॉइंट बाई पॉइंट समझते हैं। देखिए फर्स्टली ऐसा माना जाता है कि जो कंपनीज होती हैं उन्हीं एरिया में इन्वेस्ट करती हैं जहाँ पे जो certainty and stability of tax regime होता है। मीन्स उन्हें पहले से पता है कि हाँ भाई थर्टी परसेंट हमें यहाँ टैक्स देना पड़ेगा। ऐसी सिचुएशन में मान लीजिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को लगा भाई यहाँ पे तो windfall हुआ है तो हम यहाँ पर सेवेंटी परसेंट टैक्स लगा देते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में क्या हुआ, उनके लिए अनएक्सपेक्टेड हो गया। मान लीजिए अनएक्सपेक्टेड अर्निंग तो हुई बट टैक्स भी तो अनएक्सपेक्टेड हो गया। ऐसी सिचुएशन में क्या होगा कि लॉन्ग टर्म में हो सकता है कि जो कंपनी इस तरह के इन्वेस्टमेंट करती हैं इस तरह के सेक्टर में, वहाँ पे इन्वेस्टमेंट में कमी देखने को मिलेगी।
ऐसे बहुत सारे इकोनॉमिस्ट मानते हैं, इसी बेस पे गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज भी करते हैं। उनका मानना है कि गवर्नमेंट इस तरह के टैक्स इंपोज नहीं करने चाहिए गवर्नमेंट को, नहीं तो क्या होगा आने वाले दिनों में इन्वेस्टमेंट में कमी देखने को मिलेगी। अदर हैंड देखिए, सेकंड नंबर पे जो आर्गूमेंट दिया जाता है, जो इस बेसिस पे क्रिटिसिज्म किए जाते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, इसमें कहा जाता है कि ये windfall प्रॉफिट क्या है, ये कौन डिसाइड करेगा, मीन्स डिटरमाइन करने का राइट किसके पास है, इसका डिफिनीशन क्या है। मीन्स आपने बोल दिया कि windfall हुआ है, बट कितना हुआ है, इससे रिलेटेड कोई अमाउंट या कुछ जो परसेंटेज होना चाहिए वो पहले से डिफाइन होना चाहिए कि उसके बाद ही हम आप पे इस तरह के टैक्स इंपोज कर सकते हैं। मीन्स सारी चीज़ें क्या होनी चाहिए, थिंग्स शुड बी क्लियर, पहले से क्लियर होना चाहिए कि हमें पता होना चाहिए कि मान लीजिए हमने इस इंडस्ट्री में इतना पैसा लगाया है, अगर windfall होता है तो गवर्नमेंट को हमें कितना टैक्स देना पड़ेगा। नहीं तो क्या होगा ऐसी सिचुएशन में गवर्नमेंट को जब चाहे जितना चाहे वहाँ पर windfall tax इंपोज कर सकती है और रिलेटेड जो इंडस्ट्रीज़ हैं उन्हें लॉस हो सकता है। मीन्स लॉन्ग टर्म में इस जो गवर्नमेंट का जो पॉलिसी है windfall tax वाली, उसे क्रिटिसाइज किया जाता है और सही नहीं माना जाता है। बट अदर हैंड इकोनॉमिस्ट की अगर हम एंगल से देखें तो इकोनॉमिस्ट का मानना है कि गवर्नमेंट का ये जो इम्पोज करना है windfall tax है उसे इम्पोज करना बिल्कुल सही है। अगर आप बहुत लार्ज स्केल पर अर्न करते हैं तो गवर्नमेंट को ऑब्वियसली आपको टैक्स देना चाहिए, जस्ट बिकॉज गवर्नमेंट ही आपके साथ हमेशा खड़ी होती है। जैसे मान लीजिए, जैसे ऑलरेडी हमने डिस्कस किया कि आप लॉस की कंडीशन में है तो कौन वहाँ पर होगा, ऑब्वियसली गवर्नमेंट आपके साथ खड़ी होगी। तो अगर आप प्रॉफिट अर्न कर रहे हैं वहाँ पर गवर्नमेंट की आपको ज़रूरत नहीं है, तो लॉस जहाँ आप अर्न करते हैं वहाँ पर भी गवर्नमेंट को आपको नहीं पूछना चाहिए। तो मीन्स कंडीशन ऐसी है कि मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, गवर्नमेंट का सपोर्ट भी करते हैं और बहुत सारे एंगल पे इसको क्रिटिसाइज भी किया जाता है। तो होप आपको windfall taxes से रिलेटेड सारी बातें समझ में आई होंगी। Thanks for watching.